नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि धनतेरस का मुहूर्त और खरीदारी करने का समय। धनतेरस का दिन हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। दिवाली के पांच पर्वों में धनतेरस सबसे पहला और बहुत महत्वपूर्ण पर्व है। धनतेरस के दिन से ही घर में दीपमाला से सजावट शुरू हो जाती है। इस दिन माता लक्ष्मी का पूजन किया जाता है। पुराने मान्यताओं के अनुसार इस दिन माता लक्ष्मी भगवान विष्णु के साथ धरती पर आकर विचरण करती हैं। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए धनतेरस के दिन नए बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। इसलिए लोग धनतेरस के दिन बाजार से नए बर्तन और अन्य सामान खरीदते हैं। यह त्यौहार दिवाली से दो दिन पहले मनाया जाता है। इस साल 17 अक्टूबर दिन मंगलवार को धनतेरस का त्यौहार मनाया जाएगा। इस दिन कुबेर देवता और लक्ष्मी माता की पूजा की जाती है। इस बार धनतेरस मंगलवार को है। ये दिन सूर्य के साथ मिलकर शुभ योग बना रहा है, इसलिए शुभ समय पर किया गया कार्य आपके लिए लाभ लेकर आएगा। इसमें शुभ समय के अनुसार ही खरीदारी करें। तो आइए हम जानते हैं दोस्तों, खरीदारी करने का शुभ मुहूर्त क्या है। धनतेरस के दिन सुबह नौ बजकर सैंतीस मिनट से दस बजकर उनसठ मिनट तक का समय खरीदारी के लिए शुभ है। दोपहर ग्यारह पचपन से बारह चालीस तक अभिजीत मुहूर्त में और दोपहर एक बज के चालीस मिनट से शाम पाँच बज के पचास मिनट तक सोना, चांदी, वाहन या इलेक्ट्रिक सामान खरीदना शुभ है। इसके बाद शाम को पाँच बज के सैंतालीस मिनट से रात्रि आठ बजकर पच्चीस मिनट तक प्रदोष बेला में, फिर रात्रि दस बज के तीस मिनट से पूरी रात्रि खरीदारी का शुभ मुहूर्त है। दोस्तों, खरीदारी का शुभ मुहूर्त हमने इस वीडियो में बताया। अब हम आपको बताने जा रहे हैं धनतेरस का पूजा मुहूर्त। इस दिन धनतेरस के दिन पूजा का जो मुहूर्त होगा, धनतेरस के दिन इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त वृष लगन में शाम छः बजकर सत्तावन मिनट से रात्रि आठ बजकर उनचास मिनट तक है। मुहूर्त के समय पूजा करने से बहुत लाभ मिलता है। पूजा करने के बाद घर के बाहर दीपक अवश्य जलाएं। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कुछ पूछना हो तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख करके आप पूछ सकते हैं। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।